17 फरवरी 2024, शाम 5 बच के 35 मिनट इंडियन स्पेस एजनसी इजरो ने अपने बाहुबली रॉकेट जियेसलवी F-14 के जरीए सैटेलाइट इंसैट 3DS को लॉंच कर दिया आंध्र प्रदेश में श्री हरीकोटा के 27 धवन स्पेस सेंटर से इसकी लॉंचिंग हुई और सिर्फ 20 मिनट में ही इस रॉकेट ने सैटेलाइट को अपनी कक्षा में पहुँचा दिया जहां ये अगले 10 साल तक सोलर एनरजी के जरीए अक्टिव रहेगा ये अब तक का सबसे एडवांस मीटेरोलोजिकल सैटेलाइट है इस सैटलाइट की मदद से मौसम के बारे में सटीग जानकारी मिल सकेगी और किसी भी प्राकृतिक आपदा से पहले चेतावनी मिल सकेगी जिससे आपदा से नुकसान कम होगा और रेस्क्यू आपरेशन में भी मदद मिलेगी यह पहली बार था जब GSLV रॉकेट के क्रायोजेनिक अपर स्टेज के एक्स्टेंडेड वर्जन CUS-15 को एंवाइरनमेंटल फ्रेंडली वाइट फेरिंग के साथ उड़ाया गया था इसरो के इस एतिहासिक जीत के लिए एक लाइक तो बनता है ऐसे और भी साइंटिफिक फैक्ट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए